इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। एक antifungal दवा है। इसका इस्तेमाल ringworm, athlete foot, nappy rash, sweat rash और vaginal थर्ष जैसे त्वचा में fungal infection के इलाज में किया जाता है। यह fungal cell membrane को नश्ट करके कवक को खत्म करता है। AFC dusting powder केवल बाहरी अंगों के लिए है। आपको डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधी के हिसाब से इसका इस्तेमाल करना चाहिए। इससे अधिकतम लाब पाने के लिए इस दवा का इस्तेमाल नियमित रूप से किया जाना चाहिए। अपनी आवश्यक्ता से अधिक उप्योग न करें क्यूंकि इससे दुश्प्रभाव बढ़ सकते हैं। अगर आपकी बीमारी चार सप्ताह से अधिक समय तक ऐसी ही रहती है या किसी भी समय अधिक खराब हो जाती है तो अपने डॉक्टर को बताएं। दवा का असर प्रभाविक शेत्र को साफ और सूखा रखकर और इनफेक्शन के इलाज से पहले और बाद में हाथ धोने से बढ़ाया जा सकता है। यदि आपको एथलीट फुट है तो अपने मोजे या चड़ी अच्छी तरह धोले और यदि संभव हो तो अपने जूते रोजाना बदलें। कुछ सामानने साइड एफ है। इसके लक्षनों में जिकते, होट, गले या चहरे पर सूजन, निगलने या सांस लेने में समस्या, चक्कराना और जी मिचलाना शामिल है। अगर ऐसा होता है तो अपातकालीन सहायता प्राप्त करें। मूह या इंजेक्शन द्वारा ली जाने वाली किसी अन्य दवा से इसके असर में बदलाव होने की संभावना कम है। लेकिन अगर आपके पहले कभी इसी के जैसी किसी दूसरी दवा का इस्तेमाल किया हो जिससे आपको अलजी का रियेक्शन हुआ हो तो अपने डॉक्टर से सलाह ले। गर भावस्था के दौरान इस दवा का इस्तेमाल क के वल तब किया जाना चाहिए जब यह स्पश्ट रूप से जरूरी हो विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क क्लिक करें और ओल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद